हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर आज का लेक्चर नंबर सेवन्थ है। सिक्स लेक्चर्स पहले अपलोड कर चुका हूं। आज के लेक्चर के अंदर हम सेक्शन नंबर सेवन करने वाले हैं। जी हाँ, section number seven. Section number seven है, लेक्चर नंबर भी सेवन है। ये जो सेक्शन है ये है इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी, यानी कि कंपनियों के समामेलन के बारे में, है ना। कंपनी का समामेलन, हिंदी में क्या बोलते हैं, समामेलन, यानी कि इनकॉर्पोरेशन। कैसे कंपनी का रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाया जाता है, कैसे कंपनी एग्जिस्टेंस में आती है, कैसे कंपनी का बर्थ होता है, क्या उसका प्रोसेस होता है, इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस क्या है, मेन हम उसको देखने वाले हैं। क्योंकि एग्जाम में हो सकता है क्वेश्चन आ जाए, आपको पूछ ले what is the process of incorporation of a company, है ना, किसी कंपनी के समामेलन करने की प्रक्रिया क्या है। तो सेक्शन नंबर सेवन लिखना है आपको और उसके सेवन पॉइंट से है। तो सेक्शन नंबर सेवन पॉइंट भी है सेवन, यानी कि उसके स्टेप भी है सात। तो सेक्शन नंबर सेवन के अंदर स्टेप सेवन दे रखे हैं जो हमें बताते हैं कि किसी भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन यानी कि उसका समामेलन कैसे होता है। ओके, किसी भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन करवाना होता है तो पहले तो जब कंपनीज एक्ट 2013 से पहले और पुरानी बात करें तो बहुत मुश्किल होता था, कागजी कार्रवाई होती थी। अब भी बड़ा सिंपल कर दिया गया है इसको। और अभी जो ये सब कुछ होता है ये होता है एस पी आई सी ई। अब ये क्या है आप बोलेंगे, तो इसकी फुल फॉर्म में, फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, ये इंपॉर्टेंट है। अभी क्या होता है, simplified proforma for incorporating companies electronically, ये इसकी फुल फॉर्म है। यानी कि अभी बहुत सिंप्लीफाइड परफॉर्मा कर दिया है किसी भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन कराने के लिए, वो भी इलेक्ट्रॉनिकली यानी कि डिजिटली ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होता है अगर आप अपनी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन कराना चाहते हैं, समामेलन कराना चाहते हैं। तो मान लेते हैं आपने कोई कंपनी खोली है और आप उसका इनकॉर्पोरेशन कराना चाहते हैं, तो उसके स्टेप्स क्या होंगे। तो इलेक्ट्रॉनिकली होगा सबसे पहले, आप ध्यान रखिए। अब आते हैं स्टेप। फर्स्ट स्टेप जो होता है वो होता है reservation of name by filing e application. आपको क्या करना होगा, एमसीए की वेबसाइट पे जाना होगा। एमसीए क्या होता है, एमसीए की फुल फॉर्म होती है ministry of corporate affairs, ministry of corporate affairs, MCA.
ये एमसीए की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको वहाँ जाना होगा इसकी वेबसाइट पर, और वहाँ जाकर के आपको एक आ, अपनी जो कंपनी का नाम है उसका रिजर्वेशन करवाना होगा। आप कुछ भी नाम नहीं ले सकते हैं ना, आपको क्या करना होगा, रन सर्विस का यूज़ करना होगा। इस सर्विस आप उसमें लॉगिन हो जाएंगे, इस वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पर आपको लॉगिन होना पड़ेगा और उसके बाद आपको रन सर्विस का यूज़ करना पड़ेगा। रन सर्विस का मतलब है आर मतलब रिजर्व, यू मतलब यूनिक, एन मतलब नेम, यानी कि रिजर्व करना है आपको यूनिक नेम अपनी कंपनी के लिए। ओके, इसके लिए हज़ार रुपये की फीस लगेगी और आप वहाँ सर्च करेंगे और जो भी आप नाम सर्च करेंगे अगर वो अवेलेबल है तो आपको बता देगा। पर उस नाम को रखते टाइम आपको याद रखना है कि गवर्नमेंट से रिलेटेड या किसी दूसरी कंपनी से रिलेटेड नाम नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो उसकी कंपनी है, उसके जैसा है ना मिलता जुलता नाम नहीं होना चाहिए। तो वो आप पर वहाँ पर सर्च करेंगे तो आपको बता देगा कि नाम वैलिड है या नहीं है। हज़ार रुपये लगते हैं इसके, सबसे पहले यही करना होता है। और ये 20 दिन तक अवेलेबल रहता है। जिस दिन ये आपने अप्लाई किया है, आपको नाम मिला है, अप्रूवल मिला है, वो नाम 20 दिन तक आपको अवेलेबल रहेगा। तब तक आपको आगे वाले स्टेप कर देने हैं। लेकिन अगर आप किसी कंपनी का नाम चेंज करवा रहे हैं तो अब जो आप नाम चेंज करा रहे हैं वो आपको 60 दिन तक अवेलेबल रहता है। ओके, तो न्यू कंपनी है तो 20 दिन तक वो नाम अवेलेबल रहेगा, 20 दिन तक आपको आगे की कार्रवाई कर देनी है। आगे का स्टेप नंबर सेकंड है, वो आपको क्या करना है, ड्राफ्ट करना है, यानी कि बनाना है, तैयार करना है और साइन करना है। अरे ड्राफ्ट बनाना है, साइन करना है, पर क्या आपको ड्राफ्ट बनाना है और साइन करना है एमओए और ए, याद है ना सेक्शन नंबर 4 और सेक्शन नंबर 5 डिटेल में बताया था मैंने, एमओए और एओए। हाँ जी, memorandum of association, article of association, यानी कि पार्षद अंतर नियम और पार्षद सीमा नियम। तो उनको आपको अच्छे से क्या करना है, ड्राफ्ट करना है। सेक्शन नंबर 4 और 5 में डिटेल में बताए थे कि इनका कंटेंट क्या होता है, उसको ड्राफ्ट करना है, उसके बाद साइन करना है। And its submission to ROC. ROC मतलब रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, जो कंपनियों का क्या करता है, रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज जो है उसके पास में आपको ये दोनों डॉक्यूमेंट जिनका नाम है एमओए और एमओ, एमओए और एओए, इनको सबमिट करना है। पर एमओए और एओए पहले ड्राफ्ट करना पड़ेगा, फिर उसके ऊपर साइन होंगे, है ना। ये जो एमओए और एओए हैं ये ई फाइल्ड होने चाहिए, ऑनलाइन आपको फाइल करने हैं, ई स्टाम्प्ड होने चाहिए, इनके ऊपर जो स्टाम्प है वो भी इलेक्ट्रॉनिक स्टाम्प होना चाहिए। साइन बाय ऑल सब्सक्राइबर, और सभी जो बनाने वाले सब्सक्राइबर्स हैं उन सबके द्वारा इसके ऊपर साइन किए जाने चाहिए। उसके बाद इसको आरओसी के पास सबमिट कर दिया जाएगा। ओके, तो दो स्टेप देख लिए हमने। सबसे पहले क्या करेंगे, हम रिजर्वेशन करेंगे अपनी कंपनी के नेम को ई फाइल करा करके एमसीए की वेबसाइट पे जाके, फिर उसके बाद एमसीए की वेबसाइट पे ये आगे की कार्रवाई भी होगी। हम ड्राफ्ट करेंगे, साइन करेंगे एमओए और एओए को, और उसके बाद में हम किसको इसको ट्रांसफर कर देंगे, आरओसी को सबमिट कर देंगे इलेक्ट्रॉनिकली। ओके, ठीक। नेक्स्ट स्टेप आता है फिर आपका स्टेप नंबर थर्ड। अब आपको क्या करना है, कंसर्न ऑफ पर्सन्स Person nominated as director. देखो एमओए और एओए जब बनाए थे ना, तो एओए के अंदर आपने अपने डायरेक्टर का नाम तो बताया होगा कि कंपनी का फर्स्ट डायरेक्टर कौन होगा, पहला निर्देशक कौन होगा जो कंपनी को आगे रन करेगा। तो वो फर्स्ट डायरेक्टर जो है उसका कंसर्न यानी कि उसकी सहमति लेनी है टू एक्ट एज डायरेक्टर, कि वो हाँ एक्ट वो डायरेक्टर बनने के लिए तैयार है, है ना। टू सबमिटेड इट इलेक्ट्रॉनिकली, और उसका डेटा सारा इलेक्ट्रॉनिकली सबमिट करना पड़ेगा कि हाँ भाई हमने एओए के अंदर जो डायरेक्टर बताया था वो डायरेक्टर की ये रही डिले डिटेल, ये रहा उसका कंसर्न लेटर यानी कि उसकी सहमति पत्र, और ये हम इलेक्ट्रॉनिक की आरओसी के पास जमा कराएंगे। ओके, तो डायरेक्टर में क्या क्या होगा, एक तो डायरेक्टर का डिन नंबर होना बहुत ज़रूरी है। डिन मतलब director identification number, director identification identification number, ठीक है, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये डिन नंबर होता है। ये आपको क्या करना पड़ेगा, आ, आपको हर डायरेक्टर को एक डिन नंबर लेना होता है, उसके बिना कोई भी डायरेक्टर डायरेक्टर नहीं बन सकता। ओके, ये होना चाहिए। नेम क्या है उसका, सरनेम क्या है, रेजिडेंशियल एड्रेस क्या है डायरेक्टर का, नेशनलिटी क्या है, और इंटरेस्ट क्या उसका कंपनी में इंटरेस्ट है किसी कॉर्पोरेट इस कंपनी के अंदर या किसी दूसरे कॉर्पोरेट एंटिटी के अंदर उसका इंटरेस्ट है। अगर उसका इंटरेस्ट है तो उसको भी मेंशन करना पड़ेगा। ओके, ये तो हो गया डायरेक्टर। तो फर्स्ट स्टेप जो हमारा था वो था नेम रिजर्व करना, सेकंड स्टेप था एमओए और एओए को ड्राफ्ट करना, साइन करना और उसके बाद आरओसी के पास जमा करना इलेक्ट्रॉनिकली। और थर्ड स्टेप हमारा है कि जो आपने एओए के अंदर डायरेक्टर बताया है कि आपका जो फर्स्ट डायरेक्टर होगा, हाँ, वो अपनी कंसर्न जो है इलेक्ट्रॉनिकली सबमिट करेगा इन प्रूफ्स के साथ में। Okay, step number third, submission of statutory declaration, वैधानिक declaration of compliance and other declaration. मतलब आपने सब कुछ अच्छे से फॉलो किया है, सारी चीज़ें अच्छे से डिक्लेयर करी है, सारी फॉर्मेलिटीज अच्छे से पूरी करी है, और ये सब कुछ साइन होना चाहिए किन के द्वारा, सारी की सारी डिक्लेरेशन जो है वो स्टैच्यूटरी डिक्लेरेशन कंप्लायंस यानी कि जिनको पालन करना जरूरी है, ये सब की सब साइन करके फिर आरओसी को सबमिट करानी पड़ेगी। इनके ऊपर साइन कौन कर सकता है, सीए, सीए। अब दो सीए कैसे हो गए, एक सीए का मतलब है चार्टर्ड अकाउंटेंट और एक सीए का मतलब है कॉस्ट अकाउंटेंट। ओके, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट कर सकता है, कॉस्ट अकाउंटेंट कर सकता है, सीएस मतलब कंपनी सेक्रेटरी या एडवोकेट कर सकता है। इसके अलावा एमओए ओए के अंदर जो डायरेक्टर और मैनेजर के नाम दिए हैं वो भी साइन करके ये बता देंगे कि हाँ भैया सारी फॉर्मेलिटीज अच्छे से पूरी हो गई है, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, ऐसा इनको सबमिट करना पड़ेगा स्टैच्यूटरी डिक्लेरेशन यानी कि वैधानिक जो कंप्लायंस है उनको भेजना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आता है step number five. Step number five बोलता है भाई पे कर दो fee and amount of stamp duty electronically. जितने भी स्टाम्प है, स्टाम्प वो आगे से एमसीए प्रोवाइड कराता है ना, उनकी वेबसाइट पे होता है सब कुछ, तो जो फीस है, इनकॉर्पोरेशन करवाने की फीस है और स्टाम्प ड्यूटी की जो फीस है वो इलेक्ट्रॉनिकली जमा करवानी होगी, आप ऑनलाइन आपको इसको पेमेंट करना होगा। स्टेप नंबर सिक्स आता है, obtain certificate of incorporation digitally sign by ROC. अब आप आरओसी यानी कि रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी क्या करेगा, आपको क्या दे देगा, सर्टिफिकेट दे देगा, किसका, इनकॉर्पोरेशन का। लेकिन ये सर्टिफिकेट जो होगा ये डिजिटली साइन होगा, यानी कि आरओसी ने इसके ऊपर साइन कैसे करे होंगे, डिजिटली करे होंगे। और इस इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट के ऊपर लिखे होते हैं सिन नंबर। सिन सिन नंबर मतलब कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर, यानी कि हर कंपनी का एक ये नंबर होता है जिससे हर कंपनी की पहचान अलग-अलग होती है। जैसे डिन नंबर हर डायरेक्टर का अलग-अलग होता है, जैसे आधार नंबर हर पर्सन का अलग-अलग होता है, तो ऐसे कैसे कंपनी की पहचान का ये सिन नंबर होता है, है ना, कॉर्पोरेट आइडेंटिफाइड या आइडेंटिफिकेशन नंबर। ओके, ये आपको मिल जाता है, आपकी कंपनी का जन्म हो गया है। अब आपको फाइनली क्या करना होता है, स्टेप नंबर सेवन के अंदर file declaration about address of registered office. Company का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ है उसका डिक्लेरेशन करके वो आपको आरओसी को जमा करा देना होता है। ये सेवन स्टेप्स हैं, जब आप ये पूरे कर लेते हैं तो आपकी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हुआ पूरा माना जाता है। लेकिन अगर कोई फ्रॉड होता है, अगर कोई बंदा, अगर कोई डायरेक्टर, अगर कोई पर्सन क्या करता है, वो गड़बड़ करता है, किस चीज़ की गड़बड़ करता है, फर्निश करता है फॉल्स यानी कि झूठी और इनकरेक्ट यानी कि गलत इंफॉर्मेशन ड्यूरिंग इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस। इस समामेलन, इस इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस के अंदर जितने भी स्टेप फॉलो किए, जितने भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है आरओसी को, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को, अगर वो गलत है या इनकरेक्ट है या झूठी है तो फिर उस पर्सन के ऊपर, उस कंपनी के ऊपर एक्शन लिया जाएगा फ्रॉड का अंडर सेक्शन 447, 447 के अंदर ऑफ कंपनीज एक्ट 2013। तो याद रखना, अगर कोई इनकॉर्पोरेशन पीरियड के अंदर झूठी और इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है तो उसके लिए फ्रॉड का एक्शन लिया जाएगा। कहां पर, सेक्शन नंबर फोर्टी, अ, 447 के अंदर। ओके, इसके अलावा ऑर्डर भी दे सकता है ट्रिब्यूनल। क्या ऑर्डर दे सकता है, वो, वो आरओसी को बोल सकता है कि ये कंपनी ने झूठी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई है, इसलिए आरओसी का जो रजिस्टर होता है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी का जो रजिस्टर होता है, उसके अंदर से नाम को हटा दो इस कंपनी के। ओके, वाइंडिंग अप यानी कि कंपनी का बंद करवा सकता है, समापन करा सकता है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी हो सकता है, जितने भी सब्सक्राइबर हैं यानी कि जितने भी शेयर होल्डर हैं, अगर प्राइवेट कंपनी है तो, तो उसके जितने भी शेयर होल्डर्स हैं, प्राइवेट में ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ ही होते हैं ना, या दो होते हैं, तो वो जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड हो सकती है। वैसे कंपनी में शेयर होल्डर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, लेकिन वो ऐसा कर सकता है कौन, ट्रिब्यूनल। ट्रिब्यूनल का मतलब क्या होता है, कोर्ट। ओके ठीक, नेक्स्ट, चेंज इन एमओए और एओए, है ना, न्यायालय बोल सकते हैं आप। चेंज इन एमओए और एओए, अगर ट्रिब्यूनल चाहे तो एमओए और एओए के अंदर चेंजेस भी करवा सकता है या कोई अदर ऑर्डर भी दे सकता है। लेकिन ऐसा कोई भी ऑर्डर देने से पहले वो जो, अ, ट्रिब्यूनल है यानी कि जो न्यायालय है वो क्या करेगा, बिफोर मेकिंग ऑर्डर, ऑर्डर देने से पहले Reasonable opportunity of being heard, company को, कंपनी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेगी तो कंपनी को एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी, अवसर दिया जाएगा कि कंपनी भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखे, यानी कि कंपनी की बात भी सुनी जाएगी कि उसने ऐसा क्यों किया, और उसके बाद में ये ऑर्डर दिया जाएगा। तो कंपनी को भी सुनने का अवसर ट्रिब्यूनल देता है। तो ये था incorporation of company section number 7, step थे 7 और उसके अलावा 2 नोट्स। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम आगे और बढ़ेंगे, आज के लिए इतना ही। इसी प्रकार आपका सपोर्ट मुझे लग रहा है, जैसे मैंने company law स्टार्ट किया है ना, आप लोग बड़ा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो ऐसे करते रहिए और लेक्चर आते रहेंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.